जय हिंद, वंदे मातरम। मैं उज्जवल त्रिपाठी आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल TOPPERS 10 में। आज एसएससी जीडी के लिए नवीनतम पैटर्न पर आधारित जो हिंदी का सेट है वो लेकर आए हैं हम। और एसएससी जीडी का लगातार एग्जाम चल रहा है, उसी पर एकदम आधारित यह प्रश्न सीरीज है और उसको आइए फटाफट शुरू करते हैं। यहाँ से शुरू होता है पहला प्रश्न, कौन सा शुद्ध शब्द है? तो अंत्याक्षरी कैसे लिखा गया है ये आपको बताना है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, अंत्याक्षरी ऐसे लिखा जाता है। ऑप्शन सी सही उत्तर है इसका, देख सकते हैं। अगला प्रश्न है दूसरा, लिखा गया है रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करना है। रेखांकित खंड में है मेरे को कुछ याद नहीं रहता, तो यहाँ पे बोलने से ही मालूम चल जा रहा है कि गलत है। मेरे को नहीं होगा, मुझे होगा, मुझे कुछ याद नहीं रहता, ऐसे सही उत्तर हो जाएगा इसका। अगला है संकीर्ण का विलोम क्या होगा? तो संकीर्ण का विलोम जो है बताना है। ऑप्शन में लिखा गया है कि विस्तार है, विस्तीर्ण है, संकुचन है, लाघव है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा विस्तीर्ण। संकीर्ण का जो है विलोम विस्तीर्ण हो जाएगा सही उत्तर। अगला प्रश्न है जो सब कुछ जानता हो उसे क्या कहा जाएगा? एक शब्द में बताना है, जो सब कुछ जानता है। अल्पज्ञ, बहुज्ञ, अज्ञ, सर्वज्ञ। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सर्वज्ञ। अगला पांचवा प्रश्न है, अब यहाँ से जैसे इसमें लिखा गया है कि रिक्त स्थान में उचित शब्द का पूर्ति कीजिए। लिखा गया है कि अब यहाँ से खाली स्थान चलना चाहिए, तो सबको चलना चाहिए, उनको चलना चाहिए, हमको, किसी को, क्या भरा जाएगा? अब यहाँ से हमको चलना चाहिए, सही उत्तर हो जाएगा। ये टेक्स्ट बुक का जो है सीरीज है आपके सामने। और अगला प्रश्न है छठवां है, अर्थ की दृष्टि से कौन सा मुहावरा संगत नहीं है? तो एग्जाम में आप ऐसे देखेंगे कि नहीं और है में काफ़ी ज़्यादा अंतर हो जाता है। तो आप देख सकते हैं पहला लिखा गया है कि ख्याली पुलाव पकाना, व्यर्थ की बातें करना, अपना सा मुंह लेकर रह जाना, असफल होने पर लज्जित होना, अंधेरे घर का उजाला एकमात्र सहारा, ऊँट की ऊँट का सुई की नोक से निकलना, शक्तिशाली का कमज़ोर होना। तो इसका क्या जो है गलत लिखा गया है यही बताना है, इसमें कौन सा मुहावरा गलत है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऊँट का सुई की नोक से निकलना, शक्तिशाली का कमज़ोर होना, ये गलत लिखा गया है। तो यहाँ पे नीचे देख सकते हैं कि क्या होगा, असंभव होना, ऊँट की सुई की नोक से निकलना क्या हो जाएगा, असंभव होना, इसका सही मुहावरा ये होगा, यहाँ पे गलत लिखा गया था। अगला प्रश्न सातवां है, रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करना है। तो रेखांकित खंड में लिखा गया है कि मौर्यकालीन समय में लोग सुखी थे। ऑप्शन फर्स्ट लिखा गया है मौर्यकाल के समय, मौर्य युग के समय, मौर्यकाल में, और चौथा लिखा गया है मौर्यकाल के युग में। तो क्या होना चाहिए? मौर्यकालीन समय में नहीं होगा, मौर्यकाल में होगा। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, मौर्यकाल में लोग सुखी थे। अगला आठवां प्रश्न है, मेघ का पर्यायवाची बताना है। तो मेघ का पर्यायवाची इसका सही उत्तर हो जाएगा नीरद। जिसके अंत में द लग जाए, जिसके शब्द के अंत में द लग जाए तो समझ जाइएगा कि वो जो है बादल का पर्यायवाची है, यानी मेघ का पर्यायवाची है। अगर यहाँ पे लिखा गया है महिधर, महिधर मतलब क्या होता है? धरती होता है। धरणीधर भी धरती का ही होता है पर्यायवाची। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा मेघ का पर्यायवाची नीरद। अगर तोयद भी कह दे तो भी जो है आ, बादल का पर्यायवाची हो जाएगा। अगला प्रश्न नौवां है, सही युग्म का समानार्थी बताना है। सूर्य का भानु, शिष्ट अशिष्ट, गोरा काला, बहुत थोड़ा। तो इसमें देख सकते हैं समानार्थी जो सही होगा वो उसी को चुनना है। तो इसका पहला ही सही है, सूर्य का भानु होता है। भानु, भास्कर, दिन, दिनकर, ये सब सूर्य का जो है समानार्थी शब्द है। और दसवां प्रश्न है, ऐसी जमीन जिसमें कुछ भी पैदा न होता हो, इसके लिए सार्थक शब्द बताना है। ऐसी जमीन जिसमें कुछ भी पैदा न होता हो तो उसको ऊसर कहते हैं, और उपज उसे कहते हैं जिसमें बहुत पैदा होता है। ऐसी ज़मीन जिसमें कुछ भी पैदा ना होता हो उसे ऊसर कहा जाता है। इसका सही उत्तर पहला ही हो जाएगा। और ग्यारहवां प्रश्न है, जो कि मेरा नाम है, उज्ज्वल का सही जो है कैसे लिखा जाएगा यही बताना है। तो उज्ज्वल ऐसे लिखा जाता है, उ आधा ज फिर आधा ज रहेगा, फिर ऐसे सही। ये बहुत बार एग्जाम में पूछा भी गया है, तो आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला बारहवां प्रश्न है, जो कि मेरा गलत था, खंडन का विलोम शब्द क्या है? तो खंडन का जो है विलोम शब्द मंडन हो जाएगा। तो खंडन मतलब खंडित होना और मंडन मतलब एकत्रित करना होता है।
इसका सही उत्तर हो जाएगा मंडन। तेरहवां प्रश्न है, आज बजट के ऊपर बहस होगी, कोई त्रुटि नहीं है। कौन सा इसमें त्रुटि देखना है? पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, बताइए कौन सा है। आज बजट के ऊपर बहस होगी, तो इसका जो है के ऊपर गलत लिखा गया है, इस पर इसका सही उत्तर हो जाएगा आज बजट पर बहस होगी। अगला चौदह, चौदहवां प्रश्न है, सूर्य को भी कहते हैं, क्या कहते हैं? अभी हम पीछे बताए हैं, सूर्य को दिनकर भी कहते हैं। इसका सही उत्तर हो जाएगा दिनकर। समीर जो है, समीर यहाँ पे लिखा गया है, तो समीर जो है वायु का होता है, अनिल भी वायु का होता है, अनल जो है आग का होता है, सूर्य का भास्कर, दिनकर, दिवाकर भी होता है। पंद्रहवां प्रश्न, जूतम पैजार मुहावरे का अर्थ है। तो जूतम पैजार मुहावरे का सही अर्थ बताना है। तो जूतम पैजार मतलब इसका सही उत्तर हो जाएगा लड़ाई झगड़ा होना। तो इसका हम बता दें, जूतम पैजार मतलब लड़ाई झगड़ा होना होता है। और जैसे एग्जाम्पल, वहाँ गए थे नेताजी का भाषण सुनने, लेकिन कार्यकर्ताओं की जूतम पैजार देखकर वापस लौटे। और सोलहवां लिखा है, आज की भारतीय शिक्षित खाली स्थान को गृहिणी के रूप में न देख पाना पुरुषों की एकांगिक दृष्टि का परिणाम है। तो इसमें भरा जाएगा आज की भारतीय शिक्षित नारी, इसका सही उत्तर हो जाएगा पुरुष नहीं होगा, नारी को गृहिणी के रूप में न देख पाना पुरुषों की एकांगी दृष्टि का परिणाम है। और अगला है सत्रहवां, दूसरा में भरना है, क्या दूसरा में भरा जाएगा? यहाँ ऑप्शन देख सकते हैं। इसमें लिखा गया है उसकी रुचियों और भावनाओं की उपेक्षा की जाती है। जो महिला है, गृहिणी है, उसकी रुचियों और भावनाओं की उपेक्षा की जाती है। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी। अठारहवां प्रश्न है, तीसरा में भरना है, पत्नी और पति दोनों का खाली स्थान है कि एक दूसरे के कार्य में हाथ बटाएं। पति और पत्नी दोनों का कर्तव्य, इसका सही उत्तर हो जाएगा पति और पत्नी दोनों का कर्तव्य है कि एक दूसरे का हाथ बटाएं। और अगला है जो कि उन्नीसवां प्रश्न है, आखिर नारी भी तो क्या है?
यहाँ से पढ़ेंगे तब समझ में आएगा। एक दूसरे की भावनाओं, इच्छाओं और रुचियों का ध्यान रखें, आखिर नारी भी तो मनुष्य है, आखिर नारी भी तो मनुष्य है, उसकी अपनी ज़रूरतें भी हैं और वह भी परिवार में, पास पड़ोस में, समाज में सम्मान, इसका सही उत्तर हो जाएगा सम्मान पाना चाहती है। अगला जो है बीसवां अंतिम प्रश्न है इस सीरीज का, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सम्मान पाना चाहती है। तो यह टेक्स्ट बुक का 20 प्रश्नों का सीरीज था और हिंदी का था। बहुत ही शानदार सीरीज जो है हम लेटेस्ट पैटर्न के अनुसार लेकर आए थे और अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करिएगा ताकि आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। धन्यवाद।